Hey what's up everyone, welcome back. तो पिछली वीडियो में Exercise 8.1 इंट्रोडक्शन हम लोग देख चुके थे, Comparing Quantities हमारा चैप्टर है। ये वाली वीडियो में फटाफट से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं Question नंबर 1 Exercise 8.1 का class 8। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक रीडिंग देते हैं क्वेश्चन को, क्या कह रहा है, ये कह रहा है find the ratio of the following. हमें क्या निकालना है मेन, यहाँ पे हमें निकालना है रेशियो, ठीक है। ए पार्ट क्या है, कह रहा है speed of a cycle 15 kilometre per hour to the speed of scooter 30 kilometre per hour. तो question number 1 part A, speed of a cycle कितनी है, 15 किलोमीटर पर आवर, और ये हमने लिख दिया। नेक्स्ट क्या है, स्पीड ऑफ स्कूटर 30 किलोमीटर पर आवर, तो ये हमने लिख दिया। स्पीड ऑफ स्कूटर कितना हो गया, 30 किलोमीटर आवर। नेक्स्ट हम हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इनका ratio, R A T I O ratio. Ratio निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम लिखेंगे 15, इसको थोड़ा सा बड़ा करके हम लिख देते हैं 1 5 15 इज टू, और यहाँ पे लिखेंगे हम 30, ठीक है। अब इसको हम क्या करने वाले हैं, हमने यहाँ पे 15 is to thirty तो लिख दिया यहाँ पे, बट ये हमारा आंसर नहीं होगा। आंसर इसको लिख भी सकते हैं, बट NCERT में इसमें इन्होंने क्या किया हुआ है, इसको सिंप्लीफाई किया हुआ है। तो सिंप्लीफाई करने के स्टेप्स मैं आपको बताता हूँ। अब मैं हम यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ फर्दर सिंप्लीफिकेशन, ये मैंने लिख दिया। फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम लिखेंगे 15 डिवाइडेड बाय 30। 15 का टेबल याद है तो 15 के टेबल कर दीजिए, नहीं तो 5 के टेबल से 5 थ्री ज़ार 15, 5 सिक्स ज़ार 30, 3 वन ज़ार 3 और 3 टू ज़ार 6। तो ये आ गया हमारा 1 बाय 2। तो इसको हम लिख सकते हैं 1 is to 2, fine. और ये हमारा फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर। तो ये हो गया हमारा पार्ट ए सॉल्व। तो बढ़ते हैं पार्ट बी की तरफ। तो अब चलते हैं पार्ट बी की तरफ। पार्ट बी में यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे लिखा है 5 मीटर टू 10 किलोमीटर। तो ये देखते हैं हम। तो फर्स्ट क्वांटिटी हमें क्या दे रखी है, ये हमें दे रखी है 5 एम। एम का मतलब यहाँ पे क्या है, मीटर, ठीक है। ऐसी सेकंड क्वांटिटी हमें क्या दे रखी है, ये मैंने निशान बनाया है, इसका मतलब है क्वांटिटी। सेकंड क्वांटिटी यानी ऊपर वाला सेम है। तो सेकंड क्वांटिटी हमें क्या दे रखी है, ये हम यहाँ पे हम लिख लेंगे, ये हमें दे रखी है 10 किलोमीटर। क्या इसको मैं मीटर में चेंज कर सकता हूँ? जब भी हमें आप देखेंगे ध्यान से, जैसे एक क्वांटिटी ये है, दूसरी क्वांटिटी ये है, अगर हमें ये दोनों Quantities को कंपेयर करना है तो इनकी जो यूनिट्स हैं, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे यूनिट्स क्या है, देखिए इसकी क्या है, मीटर यूनिट है, और इसकी क्या है, किलोमीटर है। ये दोनों यूनिट्स जो है मीटर किलोमीटर, ये सेम होनी चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम इसको किलोमीटर को मीटर में चेंज कर देंगे, इक्वल्स टू 10 इंटू थाउजेंड मीटर, तो जो कि हो जाएगा टेन थाउजेंड मीटर। ठीक है, अब रेशियो हम निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं रे R A T I O, ratio हमारी कितनी हो जाएगी फाइव इज टू, ये इज टू का साइन होता है, हम सब जानते हैं, इंट्रोडक्शन में मैंने पढ़ा था, फाइव इज टू टेन थाउजेंड। ठीक है, इसको हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव डिवाइडेड बाय टेन थाउजेंड। ठीक है, अब फाइव से इसको डिवाइड कर सकते हैं, फाइव वन ज़ार फाइव, और इसको कैसे करेंगे, फाइव टू ज़ार टेन और ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, that will be equal to one is to two thousand. ठीक है, फाइन। ये क्या हो गया, ये हमारी रेशियो हो गई। इसके आसपास हम बना देते हैं एक बॉक्स, ये हमने बना दिया और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्या, दिस इज आवर आंसर। तो पार्ट बी हो गया। तो फटाफट से अब देखते हैं पार्ट सी। तो अब चलते हैं पार्ट सी में। पार्ट सी में देखिए क्या दिया हुआ है, फिफ्टी पैसा टू फाइव रुपीज। तो इसको हम यहाँ पे देखते हैं, मैं यहाँ पे आपके लिए लिख रहा हूँ। हमारे लिए फर्स्ट क्वांटिटी क्या है, ये है हमारी, हम यहाँ पे लिख रहे हैं फिफ्टी पैसा, पी ए आई एस ए। यहाँ पे देख रहे हैं ना आप, यहाँ पे हमें दिया हुआ है फिफ्टी पैसा टू फाइव, टू रुपीज फाइव। ऐसे ही सेकंड क्वांटिटी हम लोग लिख सकते हैं टू एन डी, सेकंड क्वांटिटी ये हमारी कितनी हो जाएगी, हमें नजर आ रहा है फाइव रुपीज। अब Quantities को कंपेयर करने के लिए जो हमारी यूनिट होती है वो सेम होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे पैसा, यहाँ पे रुपीज़ है, तो रुपीज़ को हम क्या करेंगे, हम इसको पैसे में कन्वर्ट कर लेंगे। So that will be equal to five into hundred पैसा। वन रुपीज़ में हंड्रेड पैसा होता है ना, P A hundred P A I S A. ठीक है, वन रुपीज़ में हंड्रेड पैसा होता है, तो फाइव रुपीज़ में फाइव इंटू हंड्रेड पैसा, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, five zero zero P A I S A, five hundred पैसा। ठीक है, अब इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, तो रेशियो कितनी होगी, R A T I O ratio will be equal to fifty is to five hundred. Further इसको सिंप्लीफाई हम कैसे करेंगे, देखिए फर्दर सिंप्लीफिकेशन के लिए इसको हम लिख सकते हैं fifty divided by 5 0 0, 0 से 0 कैंसिल आउट, 5 वन ज़ार फाइव और 5 टेन ज़ार ट्वेंटी, तो ये कितना आ गया वन अपॉन टेन। ठीक है, तो हमारी रेशियो कितनी हो जाएगी, दिस इम्प्लाइज हमारी रेशियो हो जाएगी वन इज टू हंड्रेड, और ये क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे हम लगा देते हैं स्क्वायर, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा पार्ट थर्ड का आंसर। फाइन, तो इसी के साथ कंप्लीट हो जाता है हमारा Excercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर 1, जो कि काफ़ी इजी था। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, स्कूल फ्रेंड्स के साथ, और बाकी नीचे कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलेंगे हम अगली वीडियो में, करेंगे अगले क्वेश्चंस स्टेप बाय स्टेप। तब तक के लिए मैथ्स प्रैक्टिस करते, करते रहिए। Bye bye buddies.